पिछले वीडियोस में हमने विभिन्न रत्नों के लाभों के बारे में बात की थी। आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि इन रत्नों को कैसे पहने जिससे हमें उनसे अधिकतम लाभ मिल सके। कभी-कभी हम लोगों से सुनते हैं कि ये पत्थर मुझे सूट नहीं करता है, और कभी कहते हैं कि ये रत्न मुझे इसलिए सूट नहीं कर रहा क्योंकि ये मेरे नाम से या मेरे जन्मदिन से मेल नहीं खाता। लेकिन ये जरूरी नहीं है कि आप अपने रत्नों को अपने नाम या जन्मदिन से मेल खाते हुए पहनें। हर रत्न एक विशेष प्रकार की ऊर्जा रखता है। कभी-कभी वे ऊर्जाएं हमारे शरीर से मेल नहीं खाती हैं। इस मामले में हम उसी रत्न के दूसरे रंग का उपयोग कर सकते हैं या उसी यौगिक के दूसरे रत्न का उपयोग कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि रत्न को कैसे पहना जाए। किसी भी पत्थर को उसकी ऊर्जाओं को आकर्षित करने के लिए अपने पास रखना होता है। आप इसे अंगूठी में, ब्रेसलेट में या पेंडेंट में पहन सकते हैं, लेकिन इसके अधिक लाभों के लिए इसे दाहिने हाथ में, खासकर छोटी उंगली में पहना बेहतर माना जाता है।